आरआईएल का क्लीन फ्यूल विकल्प के रूप में अफोर्डेबल ग्रीन पर जोर, मुकेश अंबानी ने बताया प्लान। मुकेश अंबानी ने कहा कि एफ वाई तेईस में आरआईएल की टीमों ने सभी साइटों पर सस्टेनेबल सस्टेनेबल सोल्यूशन काम किया। reliance इंडस्ट्रीज ने 2022 से 23 में गैसीफायर में टॉरफाइड बायोमास की फायरिंग के साथ अपना पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन हासिल किया। Reliance Industries Reliance Industries RIL का मकसद ट्रेडिशनल फ्यूल के रूप में affordable green affordable green. Company के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने एफ वाई तेईस की एनुअल रिपोर्ट में यह जानकारी दी। अंबानी ने कहा कि एफ वाई तेईस में आरआईएल की टीमों ने सभी साइटों पर सस्टेनेबल सोल्यूशन दिशा में काम किया। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने 2022 से 23 में गैसीफायर में टॉरफाइड बायोमास की फायरिंग के साथ अपना पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन हासिल किया। मुकेश अंबानी ने क्या कहा? अंबानी ने कहा, क्लीन एनर्जी के स्रोतों पर स्विच करना हमारी डिकार्बोनाइजेशन स्ट्रेटेजी के लिए अहम है। हम world class solar energy value करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। हम एक ग्रीन हाइड्रोजन बनाने की ओर भी बढ़ रहे हैं। हमारा मकसद ट्रेडिशनल फ्यूल के रूप में अफोर्डेबल ग्रीन अफोर्डेबल ग्रीन है। Net carbon zero net carbon Reliance का लक्ष्य 2035 तक नेट कार्बन जीरो बनना। नेट कार्बन में Dhirubhai Ambani green energy giga complex में गीगा फैक्ट्रियों ग्रीन एनर्जी तेजी से आगे बढ़ रही है। कंपनी अपनी पांच गीगा फैक्ट्रियों की कलेक्टिव पोटेंशियल एक world class self sufficient green energy ecosystem green energy ecosystem. Reliance ने कहा कि वह अपनी नई ऊर्जा पहल से अधिकतम मूल्य प्राप्त करने के लिए अपने ग्लोबल पार्टनर्स की एक्सपर्टाइज का लाभ उठा रही है। कंपनी ने अपनी एनुअल रिपोर्ट में कहा, हम जलवायु परिवर्तन की वजह से होने वाली समस्याओं के समाधान को पहचानते हैं। हमारा मानना है कि हमारी नई ऊर्जा पहल औसत तापमान में वृद्धि को सीमित करने के वैश्विक प्रयास में योगदान देगी।